आज मैं बना रही हूँ शाही पनीर। जब भी हम बाहर होटल में खाना खाने जाते हैं, सबसे पहले हम सभी लोग पनीर ऑर्डर करते हैं, चाहे वो शाही पनीर हो, कढ़ाई पनीर हो या मसाला पनीर हो, हम पनीर ज़रूर ऑर्डर करते हैं। तो आज हम घर पे बनाएंगे वही तरीके से, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम क्रीमी सा इसकी ग्रेवी बनेगी, बहुत बढ़िया तरीके से और एकदम आसान तरीके से हम इसे घर पे बना के तैयार करेंगे। बहुत कम टाइम लगेगा और बहुत टेस्टी बनेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन ले लेते हैं, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच साबुत धनिया, आधी चम्मच साबुत जीरा और अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच लौंग, चार से पाँच काली मिर्च, चार हरी इलायची और छोटे-छोटे दो टुकड़े मैंने लिए हैं दालचीनी के, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने इस तरीके से काट लिया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे, लो फ्लेम में ही हमें इन्हें मिक्स करना है। बस अब हम इसमें डालेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद दो हरी मिर्च। हरी मिर्च की जगह आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप कटा हुआ प्याज। प्याज को मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा है और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे चार से पाँच कटे हुए टमाटर। टमाटरों को भी हमने इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में काटा है और सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स करना है। बहुत ही बढ़िया सा पनीर बनेगा जब आप इस तरीके से घर पे बनाएंगे तो बहुत ही आसान है बनाना। और अब हम इसको पकाएंगे बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट होने तक। इसमें हम डालेंगे आठ से दस काजू। इससे ग्रेवी बहुत बढ़िया बनेगी और एकदम टेस्टी सी ग्रेवी बनेगी। बस सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट होने तक हम इसे पकने देंगे। तीन से चार मिनट लगेंगे। ये देखिए टमाटर बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो हम गैस को कर देंगे बंद इस टाइम पे और इसे हम बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और ये देखिए ये सारे मसाला हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम लेंगे एक मिक्सर जार और इस मसाले को डालेंगे हम मिक्सर जार में इस तरीके से। और जितना एक ही बार में आता है जार में उतना मसाला हम इसमें डाल के पीस लेंगे। इसको हम अच्छे से ठंडे होने के बाद ही पीसेंगे, नहीं तो गर्म पीसेंगे तो ग्रेवी हमारी अच्छी सी नहीं बनेगी। तो इतना मैंने इसमें डाल दिया है और इसे हम अच्छे से पीस के एकदम पेस्ट बना के तैयार करेंगे। इसमें कोई टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल अच्छे से इसका स्मूथ सा एक पेस्ट बनाना है हमें इस तरीके से। ये देखिए बहुत ही बारीक पेस्ट बना है इसका, बिल्कुल इसमें कोई टुकड़े नहीं हैं। और इसे हम साइड में रख लेते हैं। और अब हम लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे हम दो चम्मच सरसों का तेल। और सरसों का तेल डालने के बाद तेल को हम बिल्कुल अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो गया तो एक चम्मच डालेंगे इसमें जीरा।
तीन तेज़ पत्ते डाल दिए हैं मैंने इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे जो दालचीनी के टुकड़े थोड़ा सा। और अब हम इसमें डालेंगे हमने जो ग्रेवी बना के तैयार की थी, इसको डाल के इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसके साथ ही हम सारी ग्रेवी हम इसमें डालेंगे जो हमने पीस के तैयार की है। ये देखिए, मैंने सारी ग्रेवी डाल दी है और अब हम इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हमने अभी मीडियम रखा है और इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। आधी छोटी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरे के पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच डालेंगे नमक। अब हम इनको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया है मैंने। मसालों को बहुत अच्छे से पकाएँगे हम ग्रेवी के साथ। अभी देख सकते हैं ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी है तो हम इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके साथ ही हम थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे। वही जार लिया है मैंने मिक्सर जिसमें मैंने मसाले पीस के तैयार किए थे। तो अभी मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और अच्छे से मिक्स करेंगे इन सारी चीज़ों को। लो फ्लेम में हम इसे पकने देंगे और मिक्स करते जाएँगे। और ये देखिए, इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है और ग्रेवी हमारी थोड़ी पतली हो गई है। इसमें थोड़ा सा पानी मैं और डाल देती हूँ। तो मैंने टोटल एक कप पानी डाल दिया है इसमें और पानी डालने के बाद हम इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे और उबलने के लिए छोड़ देंगे। इसे हम तीन से चार मिनट तक का ग्रेवी को अच्छे से उबालेंगे। गैस का फ्लेम हमने बिल्कुल लो रख दिया है और लो फ्लेम में हम इसे उबलने देंगे। और ये देखिए, ग्रेवी हमारी बिल्कुल अच्छे से उबल गई है। बहुत ही बढ़िया सा इसमें कलर भी आ गया है और बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है जब इस टाइम पे ये ग्रेवी बनती है। अब मैंने लिया है तीन सौ ग्राम पनीर। पनीर को मैंने इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है और अब मैं इसमें ये पनीर डाल देती हूँ। चाहे तो आप पनीर को पहले फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी फ्राई नहीं कर रही हूँ, इसको डायरेक्ट ऐसे काट के डाल रही हूँ। फ्राई करने से क्या होता है, बाद में जब हमारी सब्ज़ी ठंडी होती है तो ये पनीर थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। बस पनीर अच्छे से इसमें हम मिक्स करेंगे। अगर आपको ग्रेवी थोड़ा गाढ़ी लग रही है तो इस टाइम पे आप थोड़ा पानी और डाल सकते हैं इसमें। मैं अभी इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ और अब मैं इसको ढक दूँगी। ढकने के बाद हम इसे पाँच मिनट तक लो फ्लेम में पकने देंगे। बिल्कुल गैस का फ्लेम लो करना है और पाँच मिनट इसे पकाना है। ये देखिए, पाँच मिनट हो गए हैं, बहुत ही अच्छे से इसमें उबाल आ गया है और आप देख सकते हैं ग्रेवी भी बहुत गाढ़ी हो गई है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे एक बार इस तरीके से।
और मसाले जो हैं, पनीर जो बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, जो इसमें हमने मसाले बनाए हैं, उसकी बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आती है इसमें। और ग्रेवी एक देखिए, अपने हिसाब से आप ग्रेवी को गाढ़ा पतला कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद है। तो ये हमारा एकदम परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। तो मैं इसे ज़्यादा पतली नहीं करूँगी ग्रेवी को, ये बिल्कुल परफेक्ट है ग्रेवी। और पनीर देखें, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है, एकदम मलाई की तरह। अब मैंने ली है ये घर की दूध की मलाई, इसको मैंने अच्छे से फेंट लिया था और इसमें मैं दो चम्मच इसको ग्रेवी में डाल, इसमें डाल दूँगी सब्ज़ी में। और सब्ज़ी में डालने के बाद पनीर को, पनीर वाली सब्ज़ी में मैंने जो मलाई को मिक्स करके लिया था, अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें हम। और अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप इसे बिना मलाई के भी बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनता है। मलाई से क्या होता है, थोड़ा सा क्रीमी बन जाता है और इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। दूध हमारे घर में होता ही है, मलाई दूध में लगी रहती है, तो मैंने वही मलाई ली है। और ये देखिए, बहुत ही बढ़िया सा कलर भी आ गया है इसका। और इसके ऊपर से हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। मुझे हरा धनिया बहुत पसंद है, इसलिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा डालती हूँ हरा धनिया इसमें। और इसके बाद इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और ज़्यादा देर तक अब हम इसे नहीं पकने देंगे। तो इसके बाद धनिया डालने के बाद हम गैस को कर देंगे बंद। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रीमी सी हमारी ग्रेवी वाला ये शाही पनीर बनके तैयार हो गया है। और गैस बंद करने के बाद इसे हम एक सर्विंग बाउल में डाल देंगे। ये देखिए, कितनी बढ़िया सी हमारी शाही पनीर बनके तैयार हुई है। जब हम बाहर जाते हैं तो सबसे पहले हम और चीज़ हम बाद में देखेंगे, सबसे पहले हम पनीर का ही ऑर्डर करते हैं। जो पनीर हम सबको बहुत पसंद आता है, सभी का फेवरेट होता है। तो इस तरीके से आप घर पे बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगा और एकदम होटल वाला टेस्ट बन के तैयार होगा।